हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ, मोटिवेशनल है, उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी। एक व्यक्ति थे पुष्पेंद्र जी, वो बहुत ही famous थे, बहुत ही अच्छे साहित्यकार थे, वो बहुत अच्छा लिखते थे, सारी दुनिया उनको जानती थी। एक बार वो एक जगह भाषण कर रहे थे और भाषण वगैरह करने के बाद जैसे ही वो फ्री हुए तो सारे लोग उनकी तरफ भागे कि किसी तरीके से ऑटोग्राफ मिल जाए, और वो ऑटोग्राफ देने में लगे हुए थे। तभी एक लड़का सबको धक्का देते हुए किसी तरीके से आगे आ जाता है और वो उनसे कहता है कि मैं आपका सबसे बड़ा फैन हूँ, आपने जो कुछ भी लिखा है आप तक अब तक जो कुछ भी आपने लिखा है मैंने उसे सब पढ़ा है, और बस मैं ऐसा क्या करूं जिससे आपके जैसा बन सकूं, क्योंकि आप मुझे बहुत पसंद हैं और मैं बस आपके जैसे बनना चाहता हूं, कुछ करना चाहता हूं, अपना नाम कमाना चाहता हूं और famous होना चाहता हूं। ऐसा बोलते हुए वो अपनी बुक उनके सामने करता है ताकि वो उस पर ऑटोग्राफ दे सके। पुष्पेंद्र जी बुक ले लेते हैं और उस पर ऑटोग्राफ देते हैं और साथ में कुछ लाइनें भी लिख देते हैं। वो लाइनें ये थी कि आप अपना समय अपने आप को पहचान दिलाने में लगाएं, ना कि किसी का ऑटोग्राफ लेने के लिए। सच है फ्रेंड्स, ये तो सच है कि हम लोग पागलों की तरह किसी को किसी का फैन बन जाते हैं। और हम सब की लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्या रखता है? टाइम। हम उस टाइम को कैसे यूटिलाइज करते हैं, किसके साथ बिताते हैं या हम क्या करते हैं, क्योंकि आगे चल के फिर हम उसी के लिए पछता रहे होते हैं, क्योंकि हमारा टाइम निकल जाता है। हम जब हमें ज्ञान होता है कि वो कितना ज़रूरी था तब हमें बहुत पछतावा होता है। तो टाइम हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है और उसको सही तरीके से यूज़ करें, अपने ऊपर ट्रस्ट रखें और डेफिनेटली आप जो भी कर रहे हैं उससे उस पर डेडिकेटेड रहें, छोड़ ना दें बीच में कि नहीं, नहीं हो रहा है तो छोड़ दिया। I am doing my best and I am proud of myself. इस चीज़ को याद रखें, best कीजिए, अपने ऊपर प्राउड फील कीजिए, क्योंकि जब भी हम कुछ best करते हैं और हम ये फील करते हैं कि मैं बहुत कुछ अच्छा कर रहा हूँ, तो हम उससे मोटिवेटेड फील करते हैं और अगर हम मोटिवेटेड रहेंगे तो चीज़ों को ज़रूर अचीव कर लेंगे।